हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। तो दोस्तों, आज का वीडियो इसमें मैं आपको चार टिप्स बताऊंगा आपके फ़ोन के, चार ऐसे फीचर्स बताऊंगा आपके एंड्रॉयड डिवाइस के जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। और दोस्तों, इन फीचर्स को जो है कोई भी आपको मतलब कि कोई भी यूट्यूबर इन फीचर्स के बारे में आपको नहीं बताएगा। तो आपने जो है इन फीचर्स को पूरे ध्यान से देखना है। चारों फीचर्स जो कि आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाले हैं। और जब आप इन फीचर्स को देखेंगे तो आप बिल्कुल ही हैरान रह जाएंगे, वाह यार, ये फीचर हमें पहले क्यों नहीं पता था। तो चलिए अब इस वीडियो को हम जो है स्टार्ट करते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, आज का सबसे पहला कमेंट, ठीक है, आज का सबसे पहला कमेंट आया हमारा पासवान पावर अभिमन्यु का। हेलो राकेश भाई, आप गूगल फ़ोटोज़ रिकवरी का वीडियो अभी तक नहीं बनाया है। तो पासवान भाई, मैंने अभी बनाया है, तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना लास्ट तक, तो आपको जो है गूगल फ़ोटोज़ के बारे में मतलब रिकवरी के बारे में भी पता चल जाएगा। उसके बाद हमारा सेकंड कमेंट आया है, वो आया हमारा संदीप कुमार। तो ये बहुत दिनों से मैसेज कर रहे हैं, सर मैं सऊदी अरब में हॉर्स ड्राइविंग का काम करता हूँ, तो मेरे को दो मंथ हो गया है, मैं सैमसंग गैलेक्सी ए सेवेंटी यहाँ से ख़रीदा था, तो यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग अलाउड नहीं है, यहाँ की सरकार अलाउड नहीं करती, इसलिए हमारे डिवाइस में ये ऑप्शन नहीं है, तो बोलो मैं क्या करूं सर, बताओ प्लीज़। संदीप भाई, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर आपने इंडिया में ख़रीदा होता तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं देखनी पड़ती और आपके फ़ोन में जो है कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ जाना था। लेकिन अब आप जो है सऊदी अरब में हैं, सऊदी अरब में आपने फ़ोन परचेज़ किया है, तो आप या ये काम कीजिए कि आप सैमसंग केयर सेंटर में जाइए और वहाँ पे जो है अपना इंडियन फर्मवेयर जो है इंस्टॉल कीजिए, अगर हो सके तो। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना, शायद आपके फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ जाए। तो अब हम जो है इन ट्रिक्स के बारे में यहाँ पे बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आते हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन पे।
सो दोस्तों, सबसे पहले हमारा जो फीचर है वो हमारा हिडन फीचर है हमारे किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस का। तो उसके लिए आपको सेटिंग पे जाना होगा, ठीक है। सेटिंग पे जाने के बाद तो आपने यहाँ पे क्या करना है, सेटिंग पे जाने के बाद आप नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, फिर आपने अकाउंट एंड बैकअप्स वाले ऑप्शन पे जाना है, ठीक है। चलेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे स्मार्ट स्विच का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है देखने को, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो कि स्मार्ट स्विच के बारे में नहीं जानते हैं। तो ये जब आप ओपन करेंगे तो ये अपडेट का ऑप्शन मांगेगा, तो आपने इसे फटाफट जो है अपडेट कर लेना है, डाउनलोड अपडेट कर लेना है। तो इससे क्या होता है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जब आप इसे जो है अपडेट कर लेंगे तो अगर आप जो है अपने फ़ोन का जो डाटा है उसे किसी और फ़ोन में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, मतलब बैकअप लेना चाहते हैं, तो इस ऐप के थ्रू, मतलब इस ऑप्शन के थ्रू जो है आप अपने फ़ोन का जो बैकअप है वो ले सकते हैं और आप, आप अपने फ़ोन को हार्ड रिसेट करते, कर सकते हैं। तो बैकअप क्या हो गया, जैसे कि कॉन्टैक्ट हो गए, आपके वीडियोस हो गए, ऑडियोज हो गए, मतलब कि आपकी जो फोटोज हो गई, आपकी जो फाइल्स हो गई, मतलब कि ऑल ओवर जो भी आप में जो ऑप्शन, मतलब जितने भी फंक्शन है, जैसे कि आपने कॉल डायल, कॉल की हिस्ट्री हो गई, आपकी जो भी है आप वो सब जो है यहाँ पे बैकअप हो जाएगा दूसरे फोन पे। फिर दूसरे फोन पे आप उसे यूज कर पाएंगे। जैसे कि आप उसे हार्ड रिसेट कर लेंगे तो वापस जो है आप इस फोन में उस बैकअप को ले सकते हैं।
तो दोस्तों अब हम जो है दो फीचर, तीन फीचर और हैं उनके बारे में यहाँ पे बात करेंगे, इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। तो सबसे पहले हमारा फीचर आता है, ये है हमारा गूगल फोटोज का, ठीक है। गूगल फोटोज का, जैसे कि ये फोटोज का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है आपके किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में जब आप इसे ओपन करेंगे, ठीक है। तो आप जब इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे टर्न ऑन बैकअप का आता है, do not back, मैं अभी do not backup करूंगा यहाँ से। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप अपनी फोटोज को रिकवर कर सकते हैं, वीडियोज को रिकवर कर सकते हैं, और तो और आप अपनी ऑडियो, मतलब कि आपकी फाइल सभी को यहाँ पे रिकवर कर, रिकवर करके रख सकते हैं। तो कैसे करना है, जैसे कि आप मान लो कि आप, आपने जो फोटो क्लिक की, ठीक है, फोटो क्लिक की तो वो ऑटोमेटिकली जो है आपके गूगल फोटो में अपलोड हो जाएगी। ये ऑप्शन आपको ऑन करना पड़ेगा, या फिर आप, आपके पास कोई वीडियो है वो भी ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाएगी। लेकिन वीडियो तो कौन करता है, लेकिन सभी अपनी फोटोज को रिकवर करता है। तो कैसे करना है, आपने थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद आप सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, सेटिंग का ऑप्शन मिलने वाला है बैकअप सिंक्रोनाइजेशन, ठीक है। ये आपने यहाँ से ऑन कर देना है। ये ऑन करेंगे तो आपकी जितनी भी फोटोज हैं, प्राइवेट फोटोज जो भी है, सभी यहाँ पे अपलोड हो जाएंगी इस गूगल फोटोज पे। तो आप समझ गए होंगे कि कैसे आपने इसे मूव करना है, अपनी फोटोज को जो है सेव करना है। और जब आपके फोन में, अगर आप फोन को रीसेट कर देते हैं या फिर आपकी सभी फोटो डिलीट हो जाती है और यहाँ पे आपके जाको जाके जो है आपको वो पुरानी फोटो जो, जो भी आपने खींची थी, क्लिक की थी, सभी यहाँ पे शो हो जाएगी। इसका एक, एक और फायदा ये है कि मान लो कि आपकी कोई गर्लफ्रेंड है या फिर कोई और बंदा है, उसके फोन में वो दिन में कौन सी फोटो क्लिक करती है और किसे डिलीट करती है, सब आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। आप उसका ईमेल एड्रेस डालेंगे यहाँ पे, तो वहां पे जितनी भी फोटो क्लिक करती सभी आपको यहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप उसके फोन पे बैकअप एंड सिंक्रोनाइजेशन का ऑप्शन जो है ऑन रहेगा। तो ये था, ये खत्म हो गया वीडियो। उसके बाद हम जो है नेक्स्ट टॉपिक के बारे में यहाँ पे बात करेंगे, तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आपने यहाँ पे ध्यान से देखना, ठीक है। वो है फ्री नंबर। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, ठीक है। इस एप्लीकेशन का जब इसे आप ओपन करेंगे तो आप किसी को भी फ्री में कॉल कर सकते हैं, मतलब कि आपका नंबर नहीं जाएगा। आप जिसको भी कॉल करेंगे, ठीक है, कोई भी बंदा होगा, आप उसको कॉल करेंगे तो उसको उसका जो है आपका नंबर नहीं जाएगा। तो आपने इसे ओपन करना है और सभी परमिशंस को यहाँ पे अलाउ कर देनी है। उसके बाद आप किसी को भी कॉल करेंगे तो आपका नंबर नहीं जाएगा। ये बिल्कुल हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है ये एप्लीकेशन वर्क करती है। तो इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे नीचे दे दूंगा, आप इसे वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये ऑप्शन आप इजीली यहां से यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो लास्ट सेटिंग है, ठीक है, लास्ट फीचर है, वो है हमारा सैजम। शायद इसके बारे में कुछ लोग जानते होंगे क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। कैसी है, मान लो कि आप कोई सॉन्ग, आपने, आप कहीं बस में बैठे हैं या फिर आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं, आप यहाँ पे कोई सॉन्ग प्ले हो रहा है तो आपको वो सॉन्ग बहुत अच्छा लगता है, तो आप चाहते हैं कि वो सॉन्ग, आपको पता नहीं चलता कि सॉन्ग कौन सा है, कौन सी मूवी का है, तो आप यहाँ पे पता लगा सकते हैं। वो कैसे,
जैसे कि मैं आप जो है इस फोन पे कोई सॉन्ग प्ले करूंगा तो ये बता देगा कौन सी मूवी का है या किसका है, पूरा डिटेल बताएगा। तो मान लो कि मैं यहाँ पे सॉन्ग प्ले करता हूँ, कर दिया प्ले, तो इसको भी यहाँ से मैं क्लिक कर दूंगा। तो आप ध्यान दे, ध्यान से देखना।
तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे सॉन्ग जो डिटेक्ट हो चुका है, यहाँ पे आ गया वास्ते धावनी, मतलब कि जिस, जिसका ये सॉन्ग है वो यहाँ पे इसने सर्च कर लिया और आप यहाँ, यहाँ से इसे प्ले भी कर सकते हैं, ठीक है। तो वहां से आप सर्च करेंगे, यहाँ से आप सर्च करेंगे आपको पता चल जाएगा कौन सा सॉन्ग है और ये फोन जो है मतलब कि ये एप्लीकेशन जो है सॉन्ग को भी प्ले कर देगी। जो सॉन्ग जो है आप कहीं भी सुन रहे हो और आपको पता नहीं और आप भी सुनना चाहते हैं तो आप इजीली इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं। आपने कहीं भी सॉन्ग लगा हुआ, आपने बस यहाँ से इसे सर्च पे क्लिक कर देना है और वो सॉन्ग को वो डिटेक्ट कर लेगा और यहाँ पे प्ले कर देगा, ठीक है। आप इजीली यहाँ से सॉन्ग को भी सुन सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन का लिंक भी आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप वहां पे जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और ये थे आज के चार कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो कि मैं आपको बताना चाहता था। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।